तो जो भी upsc की परीक्षा चालू करते हैं उनको काफ़ी सारे इश्यूज़ होते हैं, काफ़ी सारे मिथ्स होते हैं, खासकर कि आज के एनवायरनमेंट में काफ़ी ज़्यादा मिस इन्फॉर्मेशन ज़्यादा होती है, रियल इन्फॉर्मेशन कम होती है। पहले भी मैं काफ़ी सारे मिथ्स डिस्कस कर चुका हूँ कि जैसे पेरेंट्स का बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा मैटर करता है, लोगों को लगता है ias का बेटा ias बनता है, ऐसा नहीं है। सो ज़्यादातर ias के बेटे, अ, मतलब पापा सिविल सर्वेंट्स नहीं होते, ठीक है। कई बार मतलब usually that is the case, IAS son do not become IAS usually, ठीक है। UPSC does not care about what your parents do, ठीक है। तो देखते हैं कुछ मिथ्स क्या एसोसिएटेड है। सबसे पहले coaching is mandatory to succeed in UPSC। अ, 10 साल पहले या 20 साल पहले आप ये बोल सकते थे कि कोचिंग से काफ़ी फ़र्क पड़ता है, लेकिन अब जैसे जैसे unacademy और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स आ रहे हैं तो मिस इन्फॉर्मेशन जो थी, जो पहले सिर्फ कोचिंग वालों को अवेलेबल होता था, जो नोट्स, अच्छे नोट्स या अच्छी इन्फॉर्मेशन जो उनको अवेलेबल होते थे, मॉक टेस्ट की क्वालिटी, उससे सर्टेनली फ़र्क पड़ता था, लेकिन अब वो गैप काफ़ी हद तक ब्रिज हो चुका है। तो आज की डेट में आप घर बैठ के अगर आप सिर्फ unacademy के एंड्रॉयड ऐप भी डाउनलोड कर लो तो you can watch the all the courses by the toppers themselves. यार रैंक 1 रैंक 2 पढ़ा रहे हैं आपको, और क्या चाहिए आपको, उससे उनसे ज़्यादा तो किसको ही आता होगा upsc एग्जाम के बारे में। Coaching is mandatory to succeed in UPSC is a very big myth and half of the people sometimes in many services are without coaching. Then दूसरा is can not be done from your home town, Delhi is must unless your home town is Delhi. Again like जैसा मैंने बताया कि लोगों को लगता है कि वहाँ पे जाएंगे दिल्ली में तो माहौल मिलेगा और लाइक माइंडेड पीपल मिलेंगे, भले ही वो कोचिंग भी ज्वाइन ना करें लेकिन वो दिल्ली जाके बहुत अच्छा फील करते हैं, उनको लगता है नोट्स मिलेंगे, बट वो भूल जाते हैं कि ज-, ऑनलाइन को कभी भी आप कंपेयर कर ही नहीं सकते ऑफलाइन से। तो online resources are much higher. So अगर आपके पास अच्छे नोट्स भी हैं अपने पर्सनल, तो आप unacademy पे पढ़ा के ही डाल दोगे ना आप। Secondly, all the toppers have shared their strategy on Unacademy. प-, पहले क्या होता था, दिल्ली की किसी कोचिंग में आके टॉपर कुछ ज्ञान दे देगा और वो वहीं तक सीमित रह जाएगा, लेकिन अब तो वो यूट्यूब पे unacademy पे आके अपनी पूरी स्ट्रेटजी बता रहे हैं, ठीक है। फिर दिल्ली में लोग इसलिए आते थे क्योंकि स्टैटिक नोट्स के कारण अब काफ़ी अच्छा कंटेंट मिल जाता था। अब वो भी गलत है क्योंकि पूरा स्टैटिक पोर्शन unacademy पे ऑलरेडी कवर्ड है, ठीक है। तो मैं गारंटी ले सकता हूँ unacademy पे आप पढ़ के आपको दिल्ली जाने की तो ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। फिर कई लोगों को दिल्ली इसलिए भी जाते हैं, उनको लगता है बहुत ही बड़ा एग्ज़ाम है, it is mother of all exam, कि कितना भी पढ़ लूँ कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, मैं सब एग्ज़ाम हॉल में भूल जाऊँगा, कुछ अब भूकंप आ जाएगा, कुछ ना कुछ तो होगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। आप दिल्ली जाओ मत जाओ, एग्ज़ाम तो देखो बहुत बड़ा है, लेकिन उसका ये आंसर नहीं है कि मतलब आप क्रैक नहीं कर सकते। क्रैक किया जा सकता है अगर आप निरंतर एक ही डायरेक्शन में मेहनत करते रहोगे तो क्रैक हो सकता है। फिर मीडियम ऑफ स्टडी की बात होती है, English medium aspirants have advantage. अगर आप स्टेटिस्टिकली देखोगे तो आपको लगेगा कि यार टॉप 100 में तो एक ही hindi मीडियम का होता है, दो होते हैं, तो वैसे देखोगे तो एडवांटेज है, लेकिन वो एडवांटेज इसलिए है क्योंकि जो मटेरियल है वो इंग्लिश में अवेलेबल है।
और वो इसलिए है क्योंकि ऑफलाइन में उतना लोगों को रेम्यूनरेटिव नहीं लगता है आ, hindi मीडियम वालों के लिए कोचिंग चलाना। लेकिन जैसे अब hindi मीडियम वाले तो एक तरफ हुए, आप सोचो कि मलयालम मीडियम हुआ, तेलुगु मीडियम हुआ, तमिल मीडियम हुआ, तो उसके लिए भी काफ़ी कम मटेरियल अवेलेबल होगा। तो उसी लिए जैसे जैसे ऑनलाइन चीज़ें आएंगी, क्योंकि ऑनलाइन डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट काफ़ी कम होती है, सो उसमें हम कोशिश करेंगे कि हम मल्टीलिंगुअल कंटेंट लेके आएँ धीरे धीरे टाइम के साथ साथ। तो मीडियम ऑफ स्टडी भी एक बहुत बड़ा मिथ है, hindi मीडियम वालों का भी सिलेक्शन हो सकता है बशर्ते आप अच्छा मटेरियल पढ़ें, ठीक है। फिर है ऑप्शनल बायस कि some of optional subjects are scoring. भाई किसी साल किसी की किस्मत खुल जाती है, उसका ये मतलब नहीं है कि वो हमेशा खुलती रहेगी। Psychology was a very big optional in 2008-9, but then it got crashed, ठीक है। Similarly pub ed was good in 2009-8, then again in 2011-12 it got crashed. Geography also got crashed. अभी मेडिकल साइंस काफ़ी अच्छा चल रहा है तो हो सकता है वो भी क्रैश हो जाए। So some optional subjects are scoring is very wrong. It depends on the mood of UPSC. If but if but even if it crashes, if you are very good at it, you can still get rank 1. So that is wrong. Then some people say doctors have more advantage, some say engineers have more advantage. अगर आप sheer number देखोगे तो 180 में से आप ये मान लो 100 इंजीनियर्स होते हैं और 20 से 30 डॉक्टर्स होते हैं, तो वैसे आप देखोगे तो हाँ एडवांटेज होता है। लेकिन इंजीनियर्स और डॉक्टर्स जो होते हैं वो उस टाइम भी सिंसियर होते हैं स्टूडेंट्स, जब वो ट्वेल्थ क्लास में होते हैं तो वो सिंसियरिटी उनकी सिविल्स प्रिपरेशन में भी दिखती है and usually they get selected. Some people say कि ह्यूमैनिटीज़ जो एडवांटेज होता है स्टूडेंट्स को, उनको ज़्यादा एडवांटेज है because they are humanities students and they are already studying humanities, तो वही सेम जीएस का पोर्शन आ गया तो उनको तो बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिल गया। See both these statements are wrong. किसी को कोई एडवांटेज नहीं है, जो पढ़ेगा उसका सिलेक्शन हो जाएगा, जो नहीं पढ़ेगा उसका सिलेक्शन नहीं होगा। सिंपल सिलेबस है, simple previous year question paper है और सिंपल प्रीलिम्स का पेपर है। फिर 18 hours of daily study is necessary, that is wrong. कई लोग बोलते हैं कि वो 18 घंटे इसलिए पढ़ता है क्योंकि उसका ड्रीम है ias बनना, सिविल सर्वेंट बनना। अगर आपका है ड्रीम तो ठीक है, लेकिन नहीं भी है तो भी बन जाओगे। बस रिलेंटलेसली उसको परस्यूट करते रहो, कुछ भी नहीं है, ठीक है, उसमें there is nothing about it. लोग बोलते हैं कि टॉपर 24 घंटे पढ़ते हैं, 25 घंटे पढ़ते हैं, वह जुपिटर से थोड़ी आए यार, हम भी यहीं से थे। 6 से 8 घंटे अगर आप पढ़ सकते हो 1 से 1.5 साल with the break of 25 पे 5 मिनट्स या 50 मिनट्स पे 10 minutes, then you will be able to succeed. 18 hours पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर 18 आवर्स अगर आप पढ़ोगे तो लोग बोलेंगे कि सोशल लाइफ को बिल्कुल छोड़ना पड़ेगा। यार आप सन्यासी थोड़ी हो जो जंगल में जा रहे हो, ठीक है। You can be active on Facebook, Twitter etcetera, you just need to focus 6 to 8 hours a day. बाकी 6 टू 8 आवर्स आप चिल मार सकते हो, ठीक है। फिर they can not clear the exam while working. This is also very common myth among working professionals. I have made a separate course for working professional कि आप पढ़ रहे हो तो आप कैसे आप अपने टाइम को अच्छे से मैनेज कर सकते हो। फिर कई लोगों के दिमाग में होता है कि हम इंग्लिश अच्छा नहीं बोलते इसलिए हमारा सिलेक्शन नहीं होगा। देखो लिख, लिख पाते हो अच्छे से तो कोई दिक्कत नहीं है, बोल नहीं पाते तो चल जाता है काम, ठीक है।
फिर कुछ लोगों को लगता है उनका एजुकेशनल बैकग्राउंड कम है तो कुछ नहीं होता, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। देखो मेंस तक तो पता नहीं होता कि आपका एजुकेशन बैकग्राउंड क्या है, आप आईआईटी दिल्ली से हो कि आप पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से हो, किसी को नहीं पता। और इंटरव्यू में भी कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता है, as long as you are truthful you will get good marks. फिर भी लोगों को लगता है अगर पुअर फाइनेंशियल बैकग्राउंड से हैं तो इश्यूज़ होंगे, वो इश्यूज़ होंगे अगर आप कोचिंग वगैरह अटेंड करना चाहते हो तो बिल्कुल होंगे। तो उसके लिए मैं आपको यही चाहूँगा कि आप पहले अपना फाइनेंशियल फ्यूचर सिक्योर करो और फिर ही पढ़ाई करना चालू करो, ठीक है। फिर उसके बाद लोगों को लगता है कि टॉपर्स कोई दूसरे प्लेनेट से आते हैं, तो वो भी बिल्कुल गलत है, ठीक है। आ, लोगों को लगता है मिलियंस फॉर्म भरे गए हैं, मैं कैसे सक्सीड होऊंगा, मैं तो एक एवरेज स्टूडेंट हूँ और इतना सारा क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस आता है, मेरी तो आईक्यू भी बहुत कम है, तो मैं फेल हो गया तो क्या होगा मेरा, ठीक है। तो इतने सारे डाउट्स अगर आपके दिमाग में आ रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ तो होंगे ही, आपको ऑलरेडी इश्यूज़ होने लग जाएंगे। तो just remember, even if you are an average student does not matter, UPSC do not care. I know a lot of students who are average in their 10th class, 12th class, in their college life, but they got rank 2, rank 3, rank 4 in the exam. So thank you for watching this lesson. Have an awesome day.